लें जनाब, फास्ट पेज पे एक ऐप बनाने वाले हैं। कोड मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, कोड की टेंशन नहीं लेनी, सिर्फ समझें कि ऐप क्या है। ऐप एक ऐसी चीज़ है, ये ऐप एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर आप पीडीएफ को डालेंगे और पीडीएफ की एनालाइज करके आपको वर्ड क्लाउड बन के आ जाएगा। और ये स्ट्रीमलिट पे भी हमने ऐप बनाई थी और इस ऐप के डिफरेंट वर्जन्स भी मैंने आपको बना के दिखाए हैं। One of the versions we are going to do on Flask. Screen आपके सामने हाजिर है। वर्ड क्लाउड flask आठ नंबर फोल्डर है। टेम्पलेट के अंदर हमारे पास ये बेसिक इसका टेम्पलेट है। इस तरीके से आप कोई भी फाइल चूज करेंगे and then you can generate your word cloud. ठीक है, सो पहली चीज़ ये, ये आपका फ्रंट एंड है विच इज़ वेरी सिंपल। और ये आपके पास अगर आपका फ्रंट एंड बन गया तो इस तरीके से आपके पास वर्ड क्लाउड आपका बन के आ जाएगा on result side. And then on in upload folder आपका वर्ड क्लाउड क्या होता है, ये बेसिकली कुछ इस तरीके से होता है एंड इस तरीके से वर्ड क्लाउड आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप चेक करें, एक मैंने पीडीएफ की फाइल भी डाली हुई है। You can use your own PDF file, या ऑब्वियसली पीडीएफ को व्यू करने के लिए मुझे यहाँ पे पीडीएफ व्यूअर इंस्टॉल करना पड़ेगा which will take some time. और यहाँ पे मेरे पास वी एस कोड पीडीएफ की ऑप्शन उन्होंने पहले ही दे दी थी, तो मैंने कहा चलो वहीं से इंस्टॉल कर लेते हैं। नाउ यू विल सी कि जैसे ही मेरे पास वो एक्सटेंशन इंस्टॉल होगी then I can actually view my PDF files inside inside what, inside V S code. और दूसरी बात यह है कि जैसे आप पीडीएफ आपके पास है, आप पीडीएफ अपलोड करेंगे और अपलोड करने के बाद आपके पास वर्ड क्लाउड बन जाएगा। ऐप का कोड यहाँ पे पड़ा हुआ है सारे के सारा। आप पीडीएफ रीडर को ऐड करते हैं, वर्ड क्लाउड की ऐप को इंस्टॉल करेंगे और मैटप्लॉटलिब के थ्रू आपके पास ये पूरी की पूरी ऐप बन के, जो वर्ड क्लाउड बन के आ जाएगा। सारा कोड आपके पास है, आप इसको खुद से समझेंगे and then it will be easier for you to understand कि आपका कोड किस तरीके से काम करता है। ऑब्वियसली अब हर ऐप का कोड मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि पिछली सारी ऐप्स का कोड मैंने आपको बता दिया, कोड आपको अवेलेबल हो जाएगा। लेट्स सी कि ये काम कैसे करती है, then we will talk about this in bit. मैं यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश बैक स्लैश में जाता हूँ, C D zero eight word Flask Python app dot py. Let's see ये हमारे पास वर्ड क्लाउड कैसे बनता है। तो ये हमारे पास जनाबे वाला फ्रंट एंड ओपन हो गया। मैं चूज़ फाइल करके जहाँ पे अपलोड्स हैं वहीं पे हमारे पास एक पीडीएफ पड़ी है, इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद जनरेट वर्ड क्लाउड पे क्लिक करता हूँ। It will generate a word cloud based on the different things और ये आपके पास वर्ड क्लाउड जनरेट होके आ गया है। So this is how you can actually generate a word cloud. Zoom in, zoom out, zoom out कर सकते हैं, सेम इमेज भी कर सकते हैं। एंड देन इसमें कुछ खामियां हैं जो मैंने आपको पहले भी बताई हैं कि आपके पास ये वर्ड क्लाउड तो आ गया but it should also provide the table with it. So आपने क्या करना है, इस तरीके से ऐप को मॉडिफाई करना है और अपने पोर्टफोलियो के अंदर इसे यूज़ करना है ताकि आपके पास एक टेबल भी आए। सो, इसको मैं ऐप इस तरीके से कर लेता हूँ और ऐप डॉट पाई के अंदर अगर हम जाएं तो ये हमारे पास कुछ flask की और यूटिलिटीज़ हैं। पाई पाई पी डी एफ टू एक लाइब्रेरी है, पीडीएफ रीडर है, डॉक्स है, python डॉक्स भी इसे बोला जा सकता है, वर्ड क्लाउड भी है, पीएलटी भी है। यहाँ से हमने फाइल अपलोडर मांगा, ठीक है, अपलोड फोल्डर जिसके अंदर हमने बताया कि यार क्या क्या चीज़ें कहाँ से लेनी है, and then you can generate and save word cloud like this, और आपके पास जनरेट एंड सेव हो जाएगा आपका word cloud using word cloud function, जो बेसिकली आप जुपिटर नोटबुक में यूज़ करते हैं। आपने उसको एक फंक्शन में डिराइव कर दिया, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, जो अपलोडर बटन होगा वहाँ से जो फाइल आएगी उसको इस फंक्शन से गुजारेंगे। इस फंक्शन से गुजारने के बाद जो हमारे पास फाइनल रिजल्ट आएगा, then I we can actually show that into different kind of folders. आप यहाँ पे डॉक्स की फाइल भी अपलोड कर सकते हैं, पीडीएफ भी कर सकते हैं, it's totally up to you. लेकिन आपके पास जो फॉर्मेट है वो at the end PNG graph के अंदर आएगी, और आपका जो फ्रंट एंड है वो इंडेक्स एचटीएमएल है। यहाँ पे आपके पास रिजल्ट्स को आपने सेपरेट राउट दिया है और डेकोरेटर दिया, और यहाँ पे अपलोड्स को आपने सेपरेट दिया है, एंड एट द एंड आपके पास ये ऐप आ गई है। I know there are many things which you can improve in this app. ये आपको फ़ौरन, आ, सारी की सारी ऐप मिल जाएगी। आपने फंक्शनैलिटीज़ अब इसमें क्या ऐड करनी, जो आपका टास्क है, you have to make the front end better than this, and then second one is add download button, ठीक है, uh, provide the table to user after making word cloud, interface should be interactive, ठीक है। So there, these are the things. और जो भी आपको लगता है कुछ और भी आप इसके अंदर फंक्शनैलिटीज ऐड करें and then make it your portfolio, और आप मुझे भी सेंड कर सकते हैं डिस्कॉर्ड का server, then I will actually give you a shout out. अब यहाँ तक आपको समझ आ गया कि ऐप कैसे चलती है, वर्ड क्लाउड कैसे बनता है, और ये छोटी-छोटी ऐप्स आपके पोर्टफोलियो में ऐड होंगी। मार्च का महीना चल रहा है और छः माह के कोर्स के अंदर मैंने आपको बताया था कि जब हम प्रोजेक्ट्स बनाएंगे, जिसमें मैंने आपको one to end to end machine learning का प्रोजेक्ट भी बनाना सिखाया, and then we develop some kind of basics apps until, uh, different kind of apps. आठ तो ऐप्स आपकी यही बन गई हैं। इमेजिन करें आठ ये वाली ऐप्स, आठ से दस या बारह ऐप्स हमने स्ट्रीमलिट पे बनाई, ईडीए के प्रोजेक्ट्स बनाए। अभी तक जो लोग छः माह के कोर्स के अंदर मौजूद हैं उनके मोर देन ट्वेंटी या थर्टी प्रोजेक्ट्स जो है वो बन चुके हैं। ਹਲੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਛੇ ਮਾਹ 'ਚ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲੂਟ है। इसी के साथ ही मैं आपको कहूँगा कि नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। नेक्स्ट क्लास मतलब इससे अगला लेक्चर, और उसमें हम एक और ऐप बना के देखेंगे जो एक वॉइस बोट है, और उसके अंदर हम चेक करेंगे किस तरीके से हमारी फंक्शनैलिटीज जो है वो काम करती हैं। Let's see you in that one. Obviously समझ तो गई होंगे आप कि लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करें, इससे हमें फ़ायदा होता है और आपको भी फ़ायदा होता है। On the other side it actually supports us. अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं ऑन द अदर वे तो आप, अ, यूट्यूब की हमारी मेंबरशिप परचेज कर सकते हैं विच हैव डिफरेंट पर्क्स, और कोई महंगी नहीं है, दो या तीन डॉलर की एक है, एक बाईस डॉलर की है, totally up to you which one you want to purchase. दो डॉलर का मतलब चार सौ रुपये या पाँच सौ रुपये है। That supports us to manage our website, manage our YouTube channel and manage these kind of projects portfolio for you. यहाँ तक के लिए इतना ही। टेक केयर, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं।